नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने हरियाणा में पर्यावरण को लगातार हो रहे नुकसान के लिए हरियाणा सरकार पर सौ करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। एनजीटी ने हरियाणा के मुख्य सचिव संजीव कौशल को पर्यावरण मुआवजे के रूप में सौ करोड़ रुपए की राशि जमा करने के निर्देश दिए हैं। जस्टिस आदर्श कुमार गोयल की अध्यक्षता वाली बेंच ने हरियाणा राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अध्यक्ष की अध्यक्षता में नौ सदस्यीय कमेटी का भी गठन किया। इसमें अर्बन लोकल बॉडी और एनवायरमेंट डिपार्टमेंट के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी शामिल रहेंगे। कमेटी में गुड़गांव और फरीदाबाद की डी सी और नगर निगम commissioner, Gurgaon metropolitan development authority के अधिकारी और सी पी सी बी के क्षेत्रीय अधिकारी शामिल हैं। गुड़गांव नगर निगम कमिश्नर को कोऑर्डिनेटर नियुक्त किया गया है। दो सप्ताह में कमेटी को बैठक करके एक्शन प्लान तैयार करने के आदेश दिए हैं। तीस सितंबर तक कार्रवाई रिपोर्ट देने के आदेश दिए हैं। आपको बता दें, इको फ्रेंडली कंपनी को कूड़ा उठान और रिसाइकिल का कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है। एनजीटी ने अपने आदेश में कहा कि eco green energy private limited यदि अपना कार्य सही ढंग से नहीं कर रही है तो एग्रीमेंट की शर्तों के मुताबिक कार्रवाई करके एजेंसी को बदला जाए। एनजीटी ने कहा कि हरियाणा प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की तरफ से बीस सितंबर को दी रिपोर्ट में कहा कि अरावली पर्वत श्रृंखला में कूड़ा डाला जा रहा है। एनजीटी ने कमेटी को आदेश जारी किए हैं कि इस मामले में विभागीय कार्रवाई अमल में लाई जाए। इसके साथ ही एनजीटी ने बांधवाड़ी सॉलिड वेस्ट प्लांट पर कचरा डालने पर प्रतिबंध लगा दिया है। हरियाणा सरकार को आदेश दिए हैं कि आसपास कोई वैकल्पिक जमीन तलाश की जाए, अस्थायी तौर पर उधर कूड़ा एकत्रित किया जाए। यदि प्लांट लगाने की आवश्यकता हो तो एनवायरमेंट क्लियरेंस के चक्कर में नहीं पड़े। पर्यावरण को ध्यान में रखते हुए नया प्लांट लगाया जाए। आपको बता दें कि एनजीटी ने एक जांच कमेटी का गठन किया था। कमेटी ने रिपोर्ट दी कि मौके पर अठतीस मीटर ऊंचा कचरे का पहाड़ है, तैंतीस लाख मीट्रिक टन कचरा पड़ा है। फरीदाबाद से नौ सौ टन प्रतिदिन और गुड़गांव से ग्यारह सौ टन प्रतिदिन कचरा पहुंच रहा है। पंद्रह हजार मीट्रिक टन प्रतिदिन कचरा निपटान के उपकरण लगाने थे, जिसकी तुलना नहीं हुई। दिसंबर दो हज़ार तेईस में सारा कचरा ट्रीट करने की बात तो चीफ सेक्रेटरी की तरफ से की गई, लेकिन उपकरण नहीं बढ़ाए गए। इसके अलावा नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने इको एनर्जी कंपनी और हरियाणा सरकार की कई लापरवाही पर उन्हें फटकार भी लगाई। पंजाब केसरी टीवी के लिए गुरुग्राम से नीरज वशिष्ठ की रिपोर्ट।